शीतल सहगल और हम इस चैप्टर में, इस वीडियो में how do organism reproduce cover कर लेते हैं, ठीक है। बाकी सारे लेसन्स की वीडियो प्लस एग्जाम्पलर हमने बना दी है, मतलब मैंने बना दी है, आप लोग जाके देख लेना, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। कैसे ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। देखो इस चैप्टर को तीन हिस्सों में बांट दिया है, आ, एक तो सेक्सुअल है, एक ASEXUAL है, फिर एक प्लांट वाला हिस्सा भी है अलग से जिसे हमें पढ़ना है, ठीक है। लाइन टू लाइन डिस्कस करेंगे, कुछ भी चीज़ छूट ना जाए। देखो इसमें बोला है कि हम पहले अग-, इससे पहले हम डिस्कस करें कि क्या मैकेनिज्म होता है, क्या तरीका होता है reproduction करने का। हम कुछ बेसिक क्वेश्चंस के क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं कि ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करते ही क्यों हैं। दूसरा, क्या reproduction नेसेसरी होता है life of an individual organism को रखने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए? हाँ होता है। अगर reproduction ही नहीं हो पाएगा तो क्या कोई भी जनरेशन आगे बढ़ पाएगी? ऑन द अदर हैंड अगर इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म मोर इंडिविजुअल्स बनाएगा तो कितनी सारी एनर्जी स्पेंड होती है। मतलब जैसे आ, आ, इंसान में भी एक reproduction करने के लिए आप माँ, मतलब एक न्यू ऑर्गेनिज्म पैदा करने के लिए माँ बच्चे को नौ महीने तक पेट में रखती है। हाथी के केस में बाईस महीने होता है। इतनी एनर्जी लग रही है, इतना रिसोर्स लग रहा है, इतना ड्रेनेज हो रहा है, पर ये इंसान करता क्यों है? अब हम इसको, आ, ये कह रहे हैं कि क्लासरूम में डिस्कस करो, तो क्लासरूम तो क्या ही मैं बताती हूँ। देखो हाँ, हम अब इवॉल्व हो रहे हैं, प्लस हमें अपनी प्रोजेनी, प्रोजेनी में हमें अपनी प्रोजेनी को आगे बढ़ाना है, हम अपना परिवार आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो reproduction is important, yes. फिर आता है whether the answer of the question it is obvious. तो हमने देखा reproduction इंपॉर्टेंट होता है। लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म एक सिंगल स्पीसीज के इन, आ, मतलब एक इन स्पीसीज में इंटरब्रीडिंग हो सकती है, otherwise interbreeding is not possible, it is not natural, ठीक है। पॉसिबल तो होती है, नेचुरल नहीं होती। इसका मतलब है जैसे देखो डॉग का बेबी डॉग से ही, बिच से ही होगा, है ना, सेम स्पीसीज है, डॉग का बेबी को बिल्ली से नहीं होगा, ये नेचुरल होता है, इसे कहते हैं इंटर स्पीसीज reproduction होना। चलो, क्या ऑर्गेनिज्म एग्जैक्ट कॉपी बनाते हैं एक ज-, अपने जैसे? नहीं नहीं, एक-, एकदम नहीं। इसका आंसर है नो। तुम देखो तुम्हारे पापा, अब मतलब जैसे मैं अपनी मम्मी जैसे दिखती हूँ, ठीक है, और मेरी बेटी हो सकता है मेरे जैसी दिखे, जब हो तो हो सकता है ना तब मेरी बेटी मेरे जैसी दिखे, but we are never the exact hundred percent photo copy नहीं होते। सोचो ना, ये दुनिया कितनी अजीब सी हो जाएगी अगर, अगर पापा का पापा अपने पापा जैसे दिख रहे हैं और उसके पापा उसके पापा जैसे दिख रहे हैं, हम शक्ल से है, बस बूढ़ा वर्जन यंग वर्जन है, तो ऐसा नहीं होता। हम लोग रिजेंबल करते हैं, हम लोग रिजेंबल करते हैं, पर हम कंप्लीट कॉपी नहीं होते हैं, ठीक है। हमारे अंदर वेरिएशन होती है, हम थोड़े से डिफरेंट दिखते हैं अपने पेरेंट्स से, and that is important as well.
ठीक है, अब हम पढ़ते हैं कि ये एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन जो इनहेरिटेंस होती है वो किसके कारण होती है? डीएनए के कारण। डीएनए की फुल फॉर्म क्या होती है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। और आरएनए की फुल फॉर्म क्या होती है? राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो डीएनए क्या होता है, थोड़ा सा सुन लो, डबल स्ट्रैंडेड, जैसे दो धागों को एक दूसरे में उलझा दिया हो ऐसा स्ट्रक्चर होता है। डीएनए से ही बनता है क्रोमैटिन, क्रोमैटिन, क्रोमैटिन थ्रेड जैसा स्ट्रक्चर होता है, और क्रोमैटिन से ही बनते हैं क्रोमोसोम्स। क्या बनते हैं? क्रोमोसोम्स। हमारी बॉडी में कितने पेयर है क्रोमोसोम के? 23 पेयर है क्रोमोसोम के। टोटल क्रोमोसोम कितने हो गए? फोर्टी सिक्स हो गए। एक पेयर में दो जूते होते हैं ना, ऐसी 23 पेयर है तो इसका दुगना कर दो। फिर इसके अंदर एक क्रोमोसोम ऐसा होता है जो सेक्स डिटरमाइन करता है कि लड़का है या लड़की, that is either X X हो गया तो लड़की, एक्स वाई हो गया तो लड़का। बचे हुए 22 पेयर हमारी बॉडी का बाकी चीज़ें डिटरमाइन करते हैं कि जीनोटाइप क्या है, फिनोटाइप क्या है। फिनोटाइप मतलब आउटर अपीयरेंस, हमारे बाल कैसे होंगे, हमारी आँखों का रंग कैसा होगा, हमारी बनावट कैसी होगी, इवन हमारा दिमाग, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ भी कुछ हमें पेरेंट्स से ही मिलती है। चलो आगे बढ़े, देखो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज, इसको क्लियर कर दूँ। देखो फिर उसके बाद if the information is change different proteins will be made. और जो डीएनए है वो इंफॉर्मेशन लेके जाता है from one generation to another generation, ठीक है। दस द बेसिक इवेंट, जो बेसिक इवेंट हो रहा है reproduction में वो क्या हो रहा है? डीएनए की कॉपी बन रही है, डीएनए की कॉपी बन रही है। इसके लिए हमारी बॉडी के जो सेल्स हैं माने कोशिकाएँ हैं वो क्या करती हैं, डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस यूज़ करती हैं ताकि बहुत सारी कॉपीज़ बना पाए, और ये कॉपी को एक दूसरे से सेपरेट करने की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए कौन काम आता है? इसके लिए the process of meiosis comes into play. तुमने शायद नाइन्थ में पढ़ा था, मैं रिवाइज करवा दूंगी। देखो डीएनए कॉपिंग अकम्पनीड होती है, एडिशनल सेलुलर एपरेटस बनते हैं। मतलब जब डीएनए की डबल कॉपी होगी, डीएनए की फोटोकॉपी होगी, एक डीएनए से दो दो डीएनए बनेगा, फिर दो सेल्स में अलग-अलग डीएनए जाएगा, ठीक है, अलग-अलग डीएनए जाएगा। और फिर एंड में जो होता है ना मायोसिस होता है, M E I O S I S, meiosis होता है। अच्छा, एक होता है माइटोसिस और एक होता है मियोसिस। मियोसिस, जो मियोसिस होता है ना वो सेक्सुअल reproduction में देखा जाता है, सेक्सुअल reproduction में देखा जाता है। इसमें क्या होता है, इसे ना रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं, रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं। और माइटोसिस को ना इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। माइटोसिस को क्या कहते हैं? इक्वेशनल डिवीजन कहते हैं। इक्वल रहता है। माइटोसिस ASEXUAL reproduction में देखा जाएगा। किस में देखा जाएगा? ASEXUAL reproduction में देखने को मिलेगा, ठीक है। माइटोसिस हो गया, मियोसिस हो गया। तो जब देखो एक मिनट रुको, देखो एक बार से करते हैं। तो जो फादर से स्पर्म आया, मदर से ओवम आया, स्पर्म के अंदर भी 23 पेयर थे, ठीक है, वो भी तो एक सेल है ना, हर सेल के अंदर 23 पेयर होते हैं। मदर के ओवम के अंदर भी 23 पेयर थे। अब ये दोनों जुड़े तो टोटल कितने पेयर हो गए? स्पर्म और ओवम जब मिलते हैं तो क्या होता है? फ्यूजन होता है, फर्टिलाइजेशन कहते हैं इसको। स्पर्म और ओवम मिलते हैं तो फर्टिलाइजेशन होता है। क्या होता है? फर्टिलाइजेशन होता है। और क्या बनता है? जाइगोट बनता है। क्या बनता है? जाइगोट बनता है, ठीक है। अब देखो 23 प्लस 23 कितना हो गया? 46 पेयर। सोचो कितने सारे क्रोमोसोम हो गए। अब इतने ऐसे तो बिगड़ जाएगा ना, जो हमारा कैलकुलेशन है बिगड़ जाएगा, ऐसे तो बढ़ते ही जाएँगे क्रोमोसोम। तो इस कारण से क्या होता है? मियोसिस होता है। क्या होता है? मियोसिस होता है। मियोसिस से ये 46 पेयर वापस से 23 पेयर में बदल जाते हैं, ठीक है। I hope it's clear now. इसी को समझाने के लिए मियोसिस अब तुम्हें अच्छे से समझ आ जाएगा। सेपरेट होते हैं, ये give rise to two cell. ये जो दो सेल होते हैं सिमिलर होते हैं, पर क्या ये एब्सोल्यूट आइडेंटिकल होते हैं? नहीं, एब्सोल्यूट आइडेंटिकल नहीं होते। तो जो प्रोसेस ऑफ डीएनए कॉपिंग होता है उसके अंदर हमेशा थोड़ी सी वेरिएशन आती है। एज अ रिजल्ट हमारे जो ऑर्गेनिज्म बनते हैं सिमिलर बनते हैं, पर एग्जैक्ट कॉपी नहीं बनते हैं, ठीक है। और डज नॉट लीड टू, और कोई ड्रास्टिक आउटकम नहीं आता है, एकदम से बहुत बड़ा आउटकम नहीं आता है बच्चों में, कोई बड़ा चेंज नहीं आता। और यही मियोसिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे सर्वाइवल के लिए, ठीक है, सॉरी मियोसिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे वेरिएशन के लिए। देखो नेक्स्ट टॉपिक ही है कि क्या इंपॉर्टेंस है वेरिएशन की। अब इस चीज़ को कवर करते हैं। देखो ये क्या होता है, population of an organism, population जो होती है ऑर्गेनिज्म की वेल डिफाइंड प्लेसेस को फिल करती है, और एक वेल डिफाइंड प्लेसेस को क्या कहते हैं, नीश। क्या कहते हैं, niche in the ecosystem. Ecosystem बहुत बड़ा है, उसके अंदर एक बहुत छोटी सी जगह जो एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म लेता है उस चीज़ को क्या कहते हैं, नीश। जब reproduction तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी के लिए, ऑर्गेनिज्म एक particular, the organism use that particular niche. Reproduction एक पॉपुलेशन को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। तो reproduction से क्या आती है, पॉपुलेशन में हमारी एक स्टेबिलिटी आती है, ठीक है। However niche changes beyond the reason of हमारे, तो नीश चेंज होते रहते हैं, हमारे कंट्रोल में ये चीज़ नहीं है। जैसे टेम्परेचर मान लो बहुत ऊपर चला गया, वाटर लेवल वेरी हो गया, ठीक है, कोई बड़ा सा पत्थर बाहर से स्पेस से आके हम पे हिट हो गया, तो इस कारण से वो पॉपुलेशन हो सकता है चेंज हो जाए। हमने देखा था ना डायनासोर सब नहीं बचे हैं, क्यों नहीं बचे? क्योंकि उनका नीश खत्म हो गया, एकदम से बहुत बड़ा बाहर से मीट्रॉइड आया था, टकराया था और एक्सटेंशन हो गया था। तो इसने बोला है कि जो पॉपुलेशन है वो वैरी कर सकती है, पर्टिकुलर एरिया की चेंज हो सकती है उन कारणों के कारण जो कारण हमारे अपने हाथ में नहीं है, ठीक है।
फिर पॉपुलेशन ऑफ बैक्टीरिया लिविंग, और इसमें यही चीज़ बोली है कि सम वेरिएशन ऐसे, और जो इंडिविजुअल होते हैं उनके पास कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जिनसे वो एक्सट्रीम इन्वायरमेंट में सर्वाइव कर पाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जो बैक्टीरिया, अरे इसका एग्जाम्पल मछली का ले लेते हैं। जब एक्वेरियम में मछली रखते हैं और आप बाहर से कोई मछली खरीद के लाए तो क्या करते हैं, मछली को उस बैग के जो उसके बैग होता है जिसमें आती है वो, उस बैग को मछली के साथ बंधा हुआ बैग को ना एक्वेरियम में डाल देना चाहिए ताकि टेम्परेचर इक्वल हो जाए, जो एक्वेरियम का टेम्परेचर है इसका, फिर मछली को बाहर निकालना चाहिए, अदरवाइज मछली माइट गो इनटू शॉक। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही अगर हम सीधा डाल देते हैं तो they might die someday, sometime. और तो हमें अगर बैक्टीरिया जो हाई टेम्परेचर में सर्वाइव करता है, एकदम से बहुत ठंडी आ जाए तो नहीं सर्वाइव कर पाएगा, है ना। अगर मैं पोलर बेयर को उठा के दिल्ली में ला के पालने लग जाऊँ, ठीक है, पोलर बेयर बहुत ठंड में सर्वाइव करता है, क्या वो सर्वाइव कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि हर पॉपुलेशन का एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक होता है जिसके कारण से वो पर्टिकुलर नीश में रह पाता है, ठीक है। नीश क्या होता है? एक पर्टिकुलर एरिया। नीश क्या होता है? एक पर्टिकुलर एरिया होता है। I hope I am clear. Variation बहुत ज़रूरी है ताकि स्पीसीज समय के साथ सर्वाइव कर पाए। अब हम पढ़ते हैं क्या-क्या मोड ऑफ reproduction है जो कि सिंगल ऑर्गेनिज्म यूज़ कर सकता है। देखो सबसे पहले है फिजन। सबसे पहले क्या है? फिजन। फिजन होता है और एक फ्यूजन होता है। फ्यूजन मतलब दो का मिलके एक बन जाना, फिजन मतलब एक का टूट के दो बन जाना, ठीक है। फिजन दो प्रकार का होगा, एक होगा बाइनरी फिजन और एक होगा मल्टीपल फिजन। जो तुमने यहाँ पढ़ना है, एक होगा बाइनरी फिजन, बाइनरी मतलब दो में टूट जाता है, ये किस में होता है? A M O E B A, amoeba में होता है। और एक होता है मल्टीपल फिजन, मल्टीपल फिजन, और ये किस में होता है? तुम्हारा, तुम्हारा होता है प्रोटोजोआ। ये देखो प्लास्मोडियम, काला आजार प्लास्मोडियम में होता है। किस में होता है? प्लास्मोडियम में। एग्जाम्पल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, तो इसको मिस नहीं करना। और बाकी जो भी चीज़ मैं बोलती हूँ स्टार मार्क कर लो, कर लिया करो, ठीक है। अब देखो ऑर्गेनिज्म फिजन से होता है, फिजन मतलब सेल डिवीजन। कुछ बहुत छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो बिल्कुल एक ही सेल से बने होते हैं, जो यूनिसेलुलर होते हैं। तो हम तो मल्टी सेलुलर, बहुत कॉम्प्लेक्स है हमारी बॉडी पर, जो यूनिसेलुलर होते हैं वो एक से दो डिवाइड हो जाते हैं, सीधा देखो एक से दो डिवाइड हो जाते हैं। बहुत सारे बैक्टीरिया, बहुत सारे प्रोटोजोआ सिंपली स्प्लिट हो जाते हैं। जो इनकी बॉडी है ना, देखो पहले न्यूक्लियस डिवाइड हुआ, अंदर देख रहे हो न्यूक्लियस डिवाइड हो गया, फिर पूरा सेल दो बॉडी हिस्सों में डिवाइड हो जाता है। इस चीज़ को क्या कहते हैं? फिजन। इस चीज़ को क्या कहते हैं? फिजन। पर कुछ ऐसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हैं, ठीक है, जो जैसे most organism body such as Leishmania जो काला आजार कॉज करता है, इनका विप लाइक स्ट्रक्चर होता है at the end. In such organism binary fission एक डेफिनेट ओरिएंटेशन में होता है। जैसे देखो ये तुम्हारा लेशमेनिया है, इसके अंदर एक पर्टिकुलर तरीके से इसका फिजन हुआ है। देखो एक से दो बन गए ना, अमीबा का तो कोई स्पेसिफिक केस नहीं होता है, कोई शेप नहीं होता है ना स्पेसिफिक, तो इस कारण से वो किसी भी दो शेप में डिवाइड हो जाते हैं। पर लेशमेनिया का स्पेसिफिक शेप होता है, इसलिए वो पर्टिकुलर दो ही शेप में, वो एक पर्टिकुलर शेप में ही डिवाइड हो पाता है। फिर मल्टीपल फिजन जो कि प्लास्मोडियम में होता है। प्लास्मोडियम की अगर हम बात करें तो इसमें एक से मल्टीपल बन जाएँगे, बहुत सारे बन जाएँगे। बाइनरी फिजन माने एक से दो में बदल-, ब-, बनना बस, मल्टीपल फिजन माने एक से बहुत सारों में बदल जाना, एक से बहुत सारों में बदल जाना। मल्टीपल फिजन और binary fission are done. Yeast, अ, कैसे प्र-, सेपरेट होता है? बडिंग के थ्रू, अब आगे पढ़ेंगे हम। अब आता है फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन में अब ये तो यूनिसेलुलर पढ़ लिया, यूनिसेलुलर में प्लास्मोडियम कवर करा हमने, दूसरी चीज़ क्या कवर करी? दूसरी चीज़ वाज your amoeba. अब हम क्या पढ़ रहे हैं? अब हम नेक्स्ट चीज़ पढ़ रहे हैं which is what, which is your, uh, which is fragmentation. Fragmentation की अगर हम बात करें, ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में देखा जाता है। पहली चीज़ तो तुमको ये याद रखनी है। फिर उसके बाद, फिर उसके बाद नेक्स्ट चीज़ जैसे स्पाइरोगेरा। स्पाइरोगेरा में क्या होता है, जैसे स्पाइरोगेरा की ये बॉडी है, ठीक है, ये बीच से टुकड़े टुकड़ों में डिवाइड हो जाएगी, एक में, दो में, तीन में, जितने हिस्सों में से काटोगे उतने हिस्सों में डिवाइड हो जाएगी। तो इस चीज़ को क्या कहते हैं, इस चीज़ को कहते हैं अब फ्रैगमेंटेशन, फ्रैगमेंट्स में डिवाइड हो जाना, इस चीज़ को क्या कहते हैं, फ्रैगमेंटेशन कहते हैं, ठीक है। अब फिर multi cellular, this is not true, पर ये सारे मल्टी सेलुलर ऐसे नहीं हो सकते, हम भी मल्टी सेलुलर हैं। क्या मेरे, मैं अपनी बॉडी को दस हिस्सों में काट दूँगी तो क्या दस, दस राधिका, दस शीतल बन के निकल आएँगी? नहीं, मेरा दूसरा नाम राधिका भी है, मतलब घर में everybody calls me by Radhika, तो इस कारण से ना मैंने इंस्टाग्राम में राधिका और शीतल दोनों डाल रखा है। खैर वापस आते हैं, सॉरी फॉर द डिस्ट्रैक्शन। देखो तो हमारी बॉडी में काट दूँगी तो क्या मल्टीपल फ्रेगमेंट इसमें बढ़ जाएगी? नहीं, आंसर इज नो, नहीं बटेगी नहीं, क्योंकि हमारी बॉडी बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। यहाँ से ये इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है। रीज़न ये है कि बहुत सारे multi cellular organism are not simply और रैंडम कलेक्शन नहीं है सेल का, उसके अंदर स्पेसिफिक टिश्यू है और ऑर्गेन्स है, और हर ऑर्गेन का अपना पर्टिकुलर काम है। हमारी बॉडी में हर ऑर्गेन का पर्टिकुलर काम है ना, तो पर ये स्पाइरोगेरा की तो बॉडी ही क्या थी, ठीक है, तो इसके पास ना ऑर्गेन थे ना टिश्यू थे, इसलिए कहीं से भी काटा तो नया ऑर्गेनिज्म पड़ गया। पर हमारे केस में हमारे पास टिश्यू और ऑर्गेन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें अगर हम काट पीट करेंगे बॉडी में तो नया ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस नहीं होगा। ये काफ़ी इम्प्रैक्टिकल बात है। तो बेसिक स्ट्रैटेजी जिससे multi cell organism is that different types of perform different, तो different types of cell different function perform करते हैं और एक पर्टिकुलर पैटर्न है इस चीज़ का। तो the answer is that there must be a single cell type, तो एक that is capable of growing.
तो राइट सर्कमस्टांसेस और पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म ही फ्रेगमेंटेशन करते हैं। फिर रीजनरेशन की बात करते हैं, जैसे ये देखो प्लेनेरिया, कितना क्यूट सा प्लेनेरिया है, इसको तीन हिस्सों में बांटा, तीन नए ऑर्गेनिज्म बन के आ गए, ठीक है, वन टू थ्री, रीजनरेट हो गया। छिपकली की पूंछ भी रीजनरेट हो जाती है ना, ऑक्टोपस का हाथ भी रीजनरेट हो जाता है, अगर कट गया तो वापस आ जाता है। छिपकली की पूंछ तुमने देखी होगी, गिर गई तो नई पूंछ आ जाती है। सिमिलरली रीजनरेशन में हम क्या देखते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनके पास एबिलिटी होती है कि नया इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म दे दे अपने पूरी बॉडी पार्ट से। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रा, इसमें एग्जाम्पल क्या है, हाइड्रा है और प्लेनेरिया है। क्या दो एग्जाम्पल है, हाइड्रा और प्लेनेरिया। इसी चीज़ को कहते हैं रीजनरेशन। इसमें क्या होता है, mass of cell different changes divide होते हैं और इन चेंजेस को एक सीक्वेंशियल मैनर में रेफर करा जाता है। हाउएवर रीजनरेशन एक प्रकार से reproduction जैसा नहीं है, क्योंकि नॉर्मली ये डिपेंड करता है कि कैसे बीइंग कट ऑफ और टू बी एबल टू, इसमें कटिंग होनी चाहिए ताकि एक न्यू ऑर्गेनिज्म पढ़ने, और reproduction में तो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म ही बन के आता है। फिर बडिंग पढ़ते थे, बडिंग भी हाइड्रा में हो रही है और रीजनरेशन भी हाइड्रा में हो रहा है। बडिंग हाइड्रा में देखी जाती है, छोटा सा बड डेवलप होता है, देखो एक छोटा सा बड डेवलप हुआ है, bud develop outgrowth of the cell, ये बड टाइनी इंडिविजुअल में डेवलप हो जाता है। देखो ये बड फाइव अदर आगे जाके एक बड़े से एक छोटा टाइनी इंडिविजुअल बड़े में डेवलप हो गया, अब ये इधर से टूट जाएगा और एक नया इंडिविजुअल बन जाएगा। फिर उसके बाद आता है Vegetative propagation, मतलब प्लांट के ही किसी पार्ट से नया प्लांट बन जाना is known as Vegetative propagation. ये तुमने उसमें देखा होगा, मनी प्लांट्स में देखते हैं ना Vegetative propagation. अब इसमें और देख लो, देर आर मेनी प्लांट्स, कुछ बहुत सारे ऐसे प्लांट्स हैं जिसमें पार्ट्स लाइक रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीव्स हो गया, इसमें वो नए प्लांट में डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। अनलाइक बहुत सारे एनिमल्स जैसे प्लांट के पास ना, ये प्लांट इस मोड ऑफ reproduction को बहुत अच्छे से यूज़ करता है। जैसे रोज़ की डंडी से भी नया रोज़ निकल आता है, मनी प्लांट का एग्जाम्पल मैंने दे दिया, कभी कभार रूट से भी निकल आता है। तो अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे टॉपिक डालो क्या क्या एडवांटेज है ऑफ Vegetative propagation. तो इसके एडवांटेज देखो कि इनके अंदर फ्लावर फ्रूट आ सकते हैं, इनके अंदर जल्दी से फूल और फल आते हैं कंपेयर टू तुम जैसे जो टिपिकल स्टाइल में करोगे ना, अगर प्लांट का reproduction का, का वेट करोगे, टिपिकल साइकिल फॉलो करोगे जिससे प्लांट बड़ा होता है, उसमें टाइम लग जाता है। पर जब तुम Vegetative propagation करते हो वो फास्ट होता है, इनकी साइकिल जल्दी ख़त्म हो जाती है, जल्दी ये फ्लावर्स और फ्रूट देता है। फिर उसके बाद इसके कारण जो सीडलेस प्लांट्स थे, जैसे बनाना में कोई सीड नहीं होता है, ऑरेंज में seedless plant making possible plant such as rose हो गया, जैस्मिन हो गया, जिनके पास सीड बनाने की कैपेसिटी ख़त्म हो गई है, वो reproduce कर पा रहे हैं। फिर उसके बाद ये इस टाइप इस टाइप से जो प्लांट्स प्रोड्यूस होते हैं उनका कैरेक्टरिस्टिक, उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं बिल्कुल सेम रहते हैं।
ये ब्रायोफाइलम है। ब्रायोफाइलम बहुत सारे ना बटरफ्लाइज को अट्रैक्ट करता है। मैंने, मेरे पास था पर मेरा तो बंदर उखाड़ के ले गया था। देखो ब्रायोफाइलम में क्या होता है, एक पत्ते पे छोटे छोटे बेबीज पत्ते ग्रो होने लग जाते हैं। और पता है ये इसके नीचे देखो रूट्स देख रहे हो ना, जहाँ पे ये गिरेंगे ना वहाँ पे नया प्लांट उग जाएगा। बहुत प्रिटी लगता है ये जब बहुत अच्छे से पनप जाता है। चलो अब हम नेक्स्ट स्पोर फॉर्मेशन कर लेते हैं, फिर सेक्सुअल reproduction आगे देखेंगे। स्पोर फॉर्मेशन में देखो क्या है, ये फंगस में देखा जाएगा, ये राइजोपस का एग्जाम्पल दे रखा है। इसमें क्या होता है, स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं, छोटे छोटे सेल्स प्रोड्यूस होते हैं। They are not, ये रिप्रोडक्टिव पार्ट तो नहीं है। अच्छा, जो फंगस की बॉडी होती है, जैसे हमारी बॉडी सेल से बनी है ना, फंगस के केस में बोलते हैं हाइफे से बनी है। किससे बनी है? हाइफी से बनी है। The blob, इसे देखो ब्लॉब आर स्पोरांजिया, जो ब्लॉब गोल गोल स्ट्रक्चर है जिनके अंदर स्पोर होंगे, इनको स्पोरांजिया कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पोरांजिया कहते हैं। ये स्पोर्स को प्रोटेक्ट करके रखता है, जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आता है तो ये टूट जाता है, स्पोर्स बाहर आ जाते हैं और नया फंगस को जन्म देते हैं। ठीक है, ये तुम्हारा ASEXUAL कंप्लीट सेक्सुअल करते हैं। और।